आज के इस video में हम बात करेंगे आप December 2024 EXAM के लिए Assignment का Question Paper कैसे और कहां से Download कर सकते हैं, आपके लिए Valid Assignment का Question Paper कौन सा है, इसकी आप पहचान कैसे कर सकते हैं और सबसे इंपॉर्टेंट आपके लिए Assignment जमा करने की लास्ट डेट क्या है, आपके किन गलतियों की वजह से आपका पूरा का पूरा Assignment रिजेक्ट किया जा सकता है और उससे भी इंपॉर्टेंट आप Assignment का आंसर कैसे और कहाँ से प्राप्त कर सकते हैं। तो इन सभी चीज़ों के बारे में डिटेल में जानकारी प्राप्त करने के लिए video को पूरा देखिए और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट और नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि सभी अपडेट आपको मिलते रहे। Assignment का Question Paper Download करने के लिए आपको इस वाले पेज पर आना होगा, इसका लिंक मैंने नीचे दे रखा है। अगर आपको Master's Degree का Question Paper Download करना है तो यहाँ पर क्लिक करेंगे, Bachelor's Degree का Download करना है तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर जब आप क्लिक करते हैं तो आपको बहुत सारे Assignment के Question Paper मिल जाएंगे, लेकिन आपके पास जो सब्जेक्ट रहता है आपको सिर्फ उनका ही Assignment बनाना होता है। यहाँ से आप कोई भी Question Paper को Download करते हैं तो यहाँ पर जो आपसे ये सवाल पूछे जाते हैं, जैसे कि यहाँ पर ये सवाल दिए गए हैं, इसी का आंसर आपको लिखना होता है और Assignment बनाना होता है। तो अगर आपको Assignment बनाने में कोई भी दिक्कत आ रहा है या फिर वेबसाइट पर जितने भी Question Paper दिए गए उनमें से किसी भी Question Paper का अगर आपको Assignment का आंसर चाहिए तो आप क्या कर सकते हैं कि इस WhatsApp Number पर हमारी टीम से कॉन्टेक्ट कर सकते हैं और Assignment का जो आंसर है PDF format में कम दामों में खरीद सकते हैं। ये जो WhatsApp Number है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दे रखा है। अब बात करते हैं कि आप Question Paper को कैसे Download करेंगे। तो Question Paper Download करने से पहले आपको ये पता होना चाहिए कि आप December 2024 EXAM के लिए Assignment जमा करने के लिए एलिजिबल है या फिर नहीं। तो उसके लिए आप ये video देख सकते हैं, इसमें मैंने सेशन वाइज और प्रोग्राम वाइज बता रखा है कि किसे Assignment सबमिट करना होगा और किसे नहीं करना होगा। इस video का लिंक मैंने नीचे दे रखा है। अब बात करते हैं Question Paper के बारे में। तो देखिए Question Paper Download करने के लिए जैसे कि मैंने आपको बताया यहीं पर आपको आना होगा और यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको अलग अलग सेशन के Question Paper देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर आपको क्या करना है, जो भी आपका प्रोग्राम कोड है, प्रोग्राम कोड से पहले आप सर्च कीजिए, कंट्रोल के साथ एफ की को प्रेस करेंगे, यहाँ पर एक सर्च बार आ जाएगा। मान लीजिए कि आपको एमपीएस का Question Paper Download करना है, फिर किसी और का करना है, मान लीजिए एमईजी का करना है, तो यहाँ पर एमईजी लिखेंगे तो इस तरीके से आ जाएगा और यहीं पर क्लिक करके आप Question Paper को Download कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर आपको ये देखना है कि December 2024 EXAM के लिए जो ईयरली बेस्ड प्रोग्राम है उसमें आपको 2023 और 2024 का Question Paper Download करना होगा, यानी कि जिस पर जनवरी 2024 लिखा हो वही Question Paper आपको Download करना है। यहाँ पर ये जो जुलाई 2024 जनवरी 2025 दिया गया है ये वाला आपको Download नहीं करना है, ये अभी December EXAM के लिए वैलिड नहीं है। या फिर आप प्रोग्राम कोड को यहाँ पर मैनुअली भी देख सकते हैं कि एम ए आर डी का यहाँ पर दिया गया है, एम ए पॉलिटिकल साइंस का यहाँ पर दिया गया है, तो आप इसको मैनुअली भी ढूंढ सकते हैं अगर सर्च करने से नहीं मिलता है तो। ऐसे यहाँ पर Bachelor's Degree का दिया गया है, बीए का ज्यादातर प्रोग्राम का सब्जेक्ट का Question Paper यहाँ पर आप देख लीजिए जनवरी 2024 जो लिखा हुआ है यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा, यहीं पर आपको मिल जाएगा।
और जो फोर ईयर अंडर ग्रेजुएट का प्रोग्राम है उसका Question Paper यहाँ पर दिया गया है, तो यहाँ से आप इसको Download कर सकते हैं। अब देखेंगे तो यहाँ पर बहुत सारे प्रोग्राम कोड है, बहुत सारे सब्जेक्ट है, तो मैं आपको वन बाय वन यहाँ पर नहीं बता सकता हूँ कि कौन सा Question Paper आपके लिए वैलिड है, कौन सा वैलिड नहीं है। लेकिन जैसा कि मैंने आपको बताया, आपको ये देखना है कि 2023-24 लिखा हुआ रहना चाहिए Question Paper पर, जनवरी 2024 लिखा हुआ है ईयरली बेस्ड प्रोग्राम के लिए, तो ये वैलिड है। और अगर आपका सेमेस्टर बेस्ड प्रोग्राम है तो उस पर आपको ये देखना है कि उस पर जुलाई 2024 लिखा हुआ रहना चाहिए। अब देखिए मैं आपको अलग अलग Question Paper दिखाता हूं, तो जो Question Paper मैं आपको दिखाऊंगा अगर उस पर वो चीजें लिखा हुआ है जो मैं आपको बताऊंगा तो वो सभी Question Paper December एग्जाम के लिए वैलिड है। मान लीजिए कि आप यहाँ से कोई भी Question Paper को Download करते हैं और उस पर इस तरीके से जनवरी 2024 लिखा हुआ है तो ये Question Paper December एग्जाम के लिए वैलिड है। आपने जनवरी में एडमिशन लिया है तो आपको ये देखना है कि जनवरी लिखा हुआ है कि नहीं लिखा है, तो ये आपके लिए वैलिड है। या फिर कुछ Question Paper ऐसे भी होंगे जिस पर जुलाई 2023 और जनवरी 2024 लिखा होगा, तो जनवरी 2024 लिखा हुआ है तो ये December एग्जाम के लिए वैलिड है, इसको आप बना सकते हैं। इसके अलावा कोई भी Question Paper आप Download करेंगे तो उस पर लास्ट डेट लिखा हुआ रहता है, जैसे कि इसी पर आप नीचे करेंगे तो यहाँ पर देखिए बताया गया कि जिन्होंने जनवरी 2024 में एडमिशन लिया है उनके लिए असाइनमेंट जमा करने की लास्ट डेट में आपको 30 सितंबर या फिर 31 अक्टूबर 2024 बताया गया है, तो ये December एग्जाम के लिए Question Paper वैलिड है, यही वाला आपको Download करना होगा। कुछ Question Paper ऐसे होंगे जिस पर सिर्फ 23-24 लिखा हुआ है तो वो भी वैलिड है, या फिर कुछ Question Paper ऐसे भी है जिस पर वैलिडिटी लिखा होगा, अगर उसमें लिखा है कि वो 31 December 2024 तक वैलिड है तो वो December एग्जाम के लिए भी वैलिड है। कुछ Question Paper वेबसाइट पर आपको ऐसे भी मिलेंगे जिस पर 23-24 तो लिखा हुआ है, लेकिन यहाँ पर वैलिडिटी में देखेंगे तो बताया गया कि ये 30 जून 2024 तक वैलिड है, तो ये एक्सपायर हो चुका है। ये जो सब्जेक्ट है इसका नया Question Paper IGNOU की तरफ से अपडेट किया जाएगा, तो उसके लिए आपको कुछ दिन इंतजार करना होगा। अब जब यहाँ से आप Question Paper को Download कर लेते हैं, मान लीजिए कोई भी Question Paper Download करना है तो बस आपको सब्जेक्ट कोड मिलाना है, हिंदी मीडियम का चाहिए या फिर इंग्लिश मीडियम का, इस तरीके से आ जाएगा। यहाँ पर आप Download पर क्लिक करेंगे, इसको आप जहाँ पर सेव करना चाहते हैं सेव करेंगे, आपका Download हो जाएगा Question Paper. तो यहाँ से जब आप Question Paper को Download कर लेते हैं तो असाइनमेंट को लिखना शुरू करने से पहले आप ये video देख लेना, इसका लिंक मैंने नीचे दे रखा है। इसमें मैंने ग्यारह ऐसे कारण बता रखे हैं जिसके वजह से जब आप असाइनमेंट को बनाना शुरू करेंगे या फिर बना लेंगे तो आपका असाइनमेंट रिजेक्ट किया जा सकता है। अब वो क्या क्या कारण है जिससे आपको बचना है तो ये video देख लेना, क्योंकि अगर बाद में आपका असाइनमेंट रिजेक्ट हो जाता है तो आपको फिर से बनाना होगा, तो कोई भी परेशानी ना हो तो उसके लिए पहले आप ये video देख ही लेना, आप ही फायदे में रहोगे। इसके अलावा देखिए कुछ Question Paper ऐसे भी होंगे जैसा कि मैंने आपको बताया, उस पर आपको लास्ट डेट देखना है कि वो जो आपने असाइनमेंट का Question Paper Download किया है वो आपको सबमिट कब करना है। जैसे कि बताया गया कि जिन्होंने जनवरी 2024 में एडमिशन लिया है उनके लिए यहाँ पर बताया गया है जमा करने की लास्ट डेट 30 सितंबर। तो कोई भी Question Paper आप Download करते हैं उस पर लास्ट डेट में 30 सितंबर 2024 या फिर 31 अक्टूबर 2024 लिखा हुआ है तो वो December एग्जाम के लिए वैलिड है।
और December 2024 EXAM के लिए Assignment जमा करने की लास्ट डेट है 30 सितंबर। सितंबर के फर्स्ट वीक से आप अपना Assignment ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन जो भी मोड आपको बताया जाता है सबमिट करवा सकते हैं। लेकिन ये जो 30 सितंबर लास्ट डेट है इसको एक्सटेंड किया जाएगा और आपको 31 अक्टूबर तक Assignment सबमिट करने का मौका दिया जाएगा। और जैसा कि मैंने आपको बताया, यहाँ वेबसाइट से जो आप Question Paper को Download करते हैं तो उस पर अगर 2024-25 लिखा हुआ है तो ये Question Paper जो है ईयरली बेस्ड प्रोग्राम के लिए December 2024 EXAM के लिए वैलिड नहीं है। जैसे कि ये Question Paper है, इस पर देखिए जुलाई 2024 लिखा हुआ है, तो इसका मतलब ये है कि जिन्होंने जुलाई 2024 में एडमिशन लिया है या फिर जो जुलाई 2024 में री रजिस्ट्रेशन करवाएंगे ये उनके लिए वैलिड है, या फिर जो जनवरी 2025 में एडमिशन लेंगे या फिर री रजिस्ट्रेशन करवाएंगे ये उनके लिए है। तो ये December EXAM के लिए वैलिड नहीं है, आपको ये वाला Download नहीं करना है। या फिर अगर आपको यकीन नहीं होता है कि अगर आपको लगता है कि मैं आपको झूठ बोल रहा हूं, तो ये जो Question Paper दिया गया है इसमें आप नीचे करेंगे तो लास्ट डेट लिखा हुआ रहता है, इसको देख करके भी आप खुद ही पता लगा सकते हैं कि ये Question Paper आपके लिए वैलिड है या फिर नहीं। तो देखिए यहाँ पर बताया गया कि जो भी जुलाई 2024 में एडमिशन लेंगे तो उनका ये जो Assignment है वो मार्च 2025 में जमा होगा, तो इसको आप December EXAM के लिए जमा नहीं कर सकते हैं December 2024 EXAM के लिए। या फिर यहाँ पर बताया गया कि जो जनवरी 2025 में एडमिशन लेंगे, री रजिस्ट्रेशन करवाएंगे, तो उन्हें ये Assignment सितंबर 2025 में सबमिट करना होगा, तो ये December 2024 EXAM के लिए भी वैलिड नहीं है। उम्मीद करता हूं कि आप ये चीजें समझ गए होंगे। तो जो लास्ट डेट लिखा हुआ रहता है इससे भी आप पता लगा सकते हैं कि जो Question Paper है वो आपके लिए वैलिड है या फिर नहीं। अब देखिए जिनका भी Semester-based program है जैसे कि MCA, BCA या फिर MBA, तो उसमें आपको देखना है कि जुलाई 2024 Question Paper पर लिखा हुआ है या फिर नहीं। जैसे कि यहाँ से आप कोई भी Question Paper को Download करेंगे, ये Download हो गया, मैं इसे आपको बड़ा करके दिखा देता हूँ। आप नीचे करेंगे तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए जुलाई 2024 लिखा हुआ है। Semester-based program में आपको यही देखना है, जुलाई 2024 लिखा हुआ है तो December EXAM के लिए वैलिड है। यहाँ पर भी आप देखेंगे तो बताया गया है कि जुलाई से December तक, तो इसमें बताया गया है लास्ट डेट 31 अक्टूबर। तो जैसे कि मैंने आपको बताया 31 अक्टूबर लिखा हो, 30 सितंबर लिखा हो, तो वो December EXAM के लिए वैलिड है। तो Semester-based program में आपको यही देखना है कि उस पर जुलाई 2024 लिखा हुआ है या फिर नहीं। जैसे कि ये MBA का है, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो Question Paper आपका ओपन होगा। मैं आपको दिखा देता हूँ, देखिए इस पर जुलाई 2024 लिखा हुआ है तो ये December EXAM के लिए वैलिड है। यहाँ भी आप देखेंगे तो बताया गया जिन्होंने जुलाई 2024 में एडमिशन लिया है उनके लिए जमा करने की लास्ट डेट है 31 अक्टूबर। 31 अक्टूबर बताया गया हो या फिर 30 सितंबर बताया गया हो तो ये December EXAM के लिए वैलिड है। बाकी जो आपका BCA new है इसका Question Paper अभी अपडेट नहीं हुआ है, वेबसाइट पर भी आप देखेंगे तो यहाँ पर मैं आपको दिखा भी देता हूँ। तो यहाँ पर देखिए BCA लिखा गया है, यहाँ पर BCA new करके अपडेट किया जाएगा जुलाई 2024 का। तो जब आएगा तो उसको आप Download कर सकते हैं। बाकी मैं टेलीग्राम के माध्यम से आपको अपडेट भी कर दूंगा, तो उसके लिए आप ये जो हमारा Telegram Channel है इसको जरूर से आप ज्वाइन कर लेना, लिंक मैंने नीचे दे रखा है। तो उम्मीद करता हूं कि Question Paper को लेकर के आपका कोई कंफ्यूजन नहीं होगा।
अब आपको Assignment ऑनलाइन जमा करना है या फिर ऑफलाइन, तो उसके लिए ये जो पोस्ट है यहाँ पर आपको आना होगा। लिंक मैंने नीचे दे रखा है। यहाँ पर आपको सभी रीजनल सेंटर का इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा कि आपका Assignment ऑनलाइन जमा होगा या फिर ऑफलाइन, तो उसको आप यहाँ पर देख सकते हैं, जिसमें बताया गया है कि ऑफलाइन सबमिट करना होगा। तो ऐसे में आपको जो आपका स्टडी सेंटर है वहाँ पर आपको जाना होगा और ऑफलाइन मोड में Assignment को सबमिट करवाना होगा। और जिन भी रीजनल सेंटर की तरफ से अभी सबमिशन का मोड नहीं बताया गया तो सितंबर में बता दिया जाएगा, तो उसे मैं यहाँ पर अपडेट कर दूंगा। तो इस वाले पोस्ट को आप टाइम टू टाइम चेक करते रहिए। इस video में इतना ही। वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और IGNOU से रिलेटेड आपका कोई सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।